Welcome back to my channel Adiksha Dixit vlog. I hope guys आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं 7 मंथ Pregnancy की। आज हम उस बारे में आपको बताएंगे कि आपको क्या-क्या केयर करनी चाहिए, अपनी क्या-क्या डाइट रखनी चाहिए और अपने बच्चे की किस तरह से सेफ्टी करनी चाहिए। तो उस बारे में हम आज आपसे कुछ डिस्कस करेंगे। अगर आपने इससे पहले के मंथ की आपने नहीं अगर वीडियो देखे हैं तो आप उन्हें भी जाके देख सकते हैं। मैंने अभी तक जो first second third fourth fifth के वीडियो डाले हैं सिक्स तक के, तो आप सिक्स मंथ Pregnancy के भी वीडियो जाके चेक कर सकते हैं। अगर कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके आप पूछ सकते हैं।
जहाँ एक तरफ दबाव माँ के पेट पर पड़ता है, वहीं दूसरी तरफ शिशु के सिर पर भी इसका दबाव बढ़ता है। वहीं ज़्यादा देर खड़े रहने से आपकी पीठ में भी दर्द होने लगता है या होता है किसी किसी लेडीज़ को। Pregnancy ka satva mahina आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ भर देता है। इस दौरान आपके घर वाले आपका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखते हैं। आपके घर में गोद भराई की रस्में भी निभाई जाती हैं। हर समय आपके परिवार वाले आपके आसपास ही रहते हैं। Pregnancy के इस महीने आपके घर में पल रहा शिशु भी काफ़ी तेज़ी से विकास करता है। उसके अंदर आ रहे बदलाव को आप बहुत ही आसानी से अपने अंदर महसूस करती हैं। ज़िंदगी के इस खूबसूरत समय में शिशु के साथ साथ आप भी उतना ही मतलब बेचैन रहती हैं या फिर खुशी रहती है कि बेबी कितनी जल्दी आएगा या ये सारी चीज़ें चलती हैं। ये बदलाव हार्मोन में असंतुलन होने के कारण आते हैं, जिससे आपको किसी भी तरह का कोई ख़तरा नहीं होता है। इस समय आपको अपने खान पान पर ध्यान देना है और ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने की ज़रूरत है। ज़रा सा भी लापरवाही नहीं करनी आपके शिशु के लिए नुकसानदायक हो सकता है अगर आप ऐसी कोई लापरवाही करते हैं। जैसा आप देख रहे हैं कि कुछ लक्षण ऐसे होते हैं हार्मोनल बदलाव के कारण आपके अंदर काफ़ी तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। आपको इन लक्षणों से घबराना या डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये लक्षण नेचुरल हैं जो कुछ समय के साथ या समय के बाद अपने आप ही दूर चले जाते हैं। आपके मन में चिड़चिड़ापन आना, अचानक से मूड बदलना, ज़रा सी बात पर हंसना, गुस्सा करना, रोना और जिद करना, ये सारी चीज़ें सामान्य ही होती हैं। यानी कि ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी एट सप्ताह के दौरान खुद में आप महसूस कर सकते हैं ये सारी चीज़ें। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस दौरान आपके पीठ में भी दर्द हो सकता है, आपका वज़न काफ़ी बढ़ता है जिसकी वजह से पीठ में दर्द होने लगता है। इस दौरान संतुलित आहार लेने की कोशिश करें और उन सभी पदार्थों के से परहेज़ करें जो मोटापा का कारण बन सकते हैं। Pregnancy की इस अवस्था में आप ब्रैक्सटन हिक्स अनुभव कर सकती हैं जो थोड़े समय के लिए होता है। इसके अलावा आप पेट की समस्या से भी जूझ सकती हैं। ज़्यादा परेशानी होने की स्थिति में आपको डॉक्टर से मिलकर बात करनी चाहिए कि कुछ प्रॉब्लम ज़्यादा तो नहीं है, क्योंकि जब तक आप झेल सकते हो कोई प्रॉब्लम तब तक तो वो मैनेज हो जाती है, बट जब झेला नहीं जाता तो यानी कि वो कुछ ज़्यादा ही है, तो इसलिए आप अपने डॉक्टर से भी बात कर सकते हैं। अचानक मूड का बदलना, यानी कि ये तो हार्मोनल जो हार्मोन्स में असंतुलन होने के कारण आपका मूड अचानक से बदल सकता है। किसी भी बात पर कभी भी आपको हंसी भी आ सकती है और किसी भी बात पर आपको कभी भी रोना भी आ सकता है, लेकिन आपको इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सब आपके हार्मोन्स में बदलाव होने के कारण होते हैं, जो कि 26 वीक Pregnancy में होता है, यानी कि सातवें महीने में होने वाले सामान्य लक्षणों में से ही है ये। इस टाइम आपको बार बार हो सकता है कि टॉयलेट भी आए, आपको टॉयलेट भी जाना पड़ेगा। तो इस दौरान शिशु का आकार काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है, जिसके कारण आपके यूरिनरी ब्लैडर और पैरों पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और इसी वजह से आपको बार बार टॉयलेट आती है और चलने में परेशानी भी होने लगती है किसी किसी को। अगर आप सुबह के दौरान पैदल चलती हैं तो ध्यान रहे कि आप प्लेन यानी कि बराबर ज़मीन पर ही चलें। ऊबड़ खाबड़ रास्ता चलना और ये सारी चीज़ें जो है वो कि हो सकता है कि आपके लिए ख़तरनाक भी हो सकती हैं साबित। तो इसलिए आप इस तरह से कोई भी रिस्क मत लें कि नहीं मैं चल लूँगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बट ऐसा नहीं करना है। आपको प्लेन प्लेन रास्ते पर ही चलना है, यानी कि जब वॉक करें तो आप प्लेन रास्ते पर ही करें, यानी कि ऊंची नीची अगर रोड है या बाहर वॉक कर रहे हैं तो फिर आप ऐसे में मत करिए। आपको इस टाइम पे कभी कभी बिल्कुल योनि में स्वाद हो सकता है, जो कि बिल्कुल सामान्य होता है। Pregnancy के शुरुआती महीनों में भी ये चीज़ें होती हैं, जिसका जिसका मतलब मकसद संक्रमण को गर्भ से बोलते हैं कि जाने से रोका जाता है, तो रोकना होता है। तो ये कोई भी प्रॉब्लम की बात नहीं है। अगर इसमें दुर्गंध आए तो आप अपने डॉक्टर से बता सकते हैं। इस दौरान आपके स्तनों में भी रिसाव हो सकता है, जो कि सामान्य लक्षणों में से है। आप अपने डॉक्टर से भी इस बारे में बात कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम जो भी है आपको या लग रही है तो वो अपनी शेयर कर सकते हैं, तो वो आपको आ, कुछ आ, आपकी हेल्प करेंगे। कभी-कभी क्या होता है, खाना हजम नहीं होता है। खाना हजम नहीं होना यानी कि पेट में गैस और कब्ज की समस्या होना, पेट फूलना, सीने में जलन होना, जी मिचलाना और तरह-तरह की चीज़ों को खाने में मन होना आदि भी होता रहता है। तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं, जिसके इन सभी लक्षणों की वजह से ज़्यादा परेशानी होने या फिर उसके कारण किसी तरह की कोई दूसरी समस्या होने पर आप भी डॉक्टर से बात कर सकते हैं। बोलते हैं कि इस टाइम का जो आहार होता है यानी कि Pregnancy ke satve mahine में आहार बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस दौरान आपको डॉक्टर की बात को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करना चाहिए। अपने मन मुताबिक कोई भी फैसला लेना आपके लिए समस्याएँ खड़ी कर सकता है। इस दौरान आपको इस तरह से कोई भी अपनी मनमानी नहीं करनी चाहिए। आपके शरीर के साथ साथ गर्भ में पल रहे शिशु को भी बहुत तेज़ी से बदलाव आते हैं। शिशु का आकार और वजन बढ़ता है, जिसके कारण उसे ज़्यादा से ज़्यादा पौष्टिक की ज़रूरत होती है। पौष्टिक की ज़रूरत होने की वजह से मतलब इसे पूरा करने के लिए आपका शरीर अधिक मात्रा में खून बनाना शुरू करता है, जिससे आप कई तरह से प्रभावित होती हैं। इसलिए यह ज़रूरी है कि Pregnancy के 27 यानी कि 27 वीक Pregnancy में और 24 से 28 वीक तक जो सप्ताह होते हैं, यानी कि इस दौरान आप अपनी खान पान का बेहद यानी कि अच्छे से ख्याल रखिए। खान पान में कमी होना यानी कि शिशु के सेहत पर गलत असर पड़ना है, तो इसलिए ध्यान रखिए कि कोई भी लापरवाही नहीं करनी है। आप अपने बच्चे के साथ कुछ भी ऐसा मत करिएगा कि उस पर कोई असर हो। तो आपको शिशु जो बोलते हैं दृष्टि कौशल यानी कि जो उसके स्किल पावर है वो सबका विकास होता है। इसलिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड का सेवन करना आपके लिए अवश्य यानी कि ज़रूरी है, यानी कि आवश्यक है, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये आपके शिशु के विकास यानी <clears throat> प्रक्रिया के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और ये आपको ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि इसे आपकी डाइट में शामिल करना ही चाहिए। अगर आपके खान पान की किसी भी चीज़ में एलर्जी हो रही है उसका सेवन करने से, तो आप अपने डॉक्टर को मिलकर या उनकी राय ले सकते हो कि Pregnancy में क्या खाएं और किस चीज़ से आपको परहेज करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप उनसे शेयर कर सकते हैं। आपको iron, calcium, fibre, DH, magnesium, vitamin और प्रोटीन आदि से भरपूर दूसरे पदार्थों का भी सेवन करना चाहिए। आपके खान पान में वो सभी चीज़ें शामिल होनी चाहिए जो Pregnancy के 7 month में होती हैं, यानी कि Pregnancy ke satve mahine में माँ और शिशु दोनों के लिए फ़ायदेमंद होती हैं। तो इसके संबंध में आप अपने डॉक्टर से भी उनकी राय ले सकते हैं कि आपके लिए यानी कि आपकी बॉडी के अकॉर्डिंग क्या चीज़ें ज़रूरत ज़रूरी हैं या इम्पोर्टेंट है, तो वो आपको सजेस्ट करेंगे। Pregnancy ke satve mahine में होने वाले शारीरिक परिवर्तन, अब उनकी बात करूँगी कि बहुत लोगों में चेंजेस होता है। लोग कहते हैं नहीं उसको तो इस तरह की प्रॉब्लम नहीं थी बट इस आ, मुझे है, तो सबके लिए अलग-अलग होता है। मैं फिर बता रही हूँ, सबकी बॉडी अलग-अलग होती है, तो प्लीज़ कंपेयर मत कीजिए।
जिसके साथ जैसा हो रहा है कोई बात नहीं, आप अपने डॉक्टर से को बता सकते हैं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Pregnancy ke satve mahine में आपके शरीर में कई तरह के परिवर्तन होते हैं। इस परिवर्तन को हम Pregnancy के लक्षण के नाम से ही जानते हैं और हम आपको बताएंगे कि जो वीक हो रहे हैं अट्ठाईस सप्ताह के दौरान ये सारी चीज़ें नॉर्मल ही होती हैं, सबको ही ज़्यादातर ऐसा होता है। यानी कि पूरे दिन आपको नींद आती रहती है, आलस सा रहता है तो नींद आती रहती है। इस समय संकुचन बोलते हैं, संकुचन जैसा होना आम बात है। इस दौरान कई बार आपको रात में नींद नहीं आती है, क्योंकि आपको दिन में भी अगर आप सो लिए तो रात में नहीं आएगी, रात में सो लिए तो दिन में नहीं आएगी, बेचैनी सी रहेगी। तो इस तरह समय आप ज़्यादा कमजोरी और थकावट भी महसूस करोगे। तो ये सारी चीज़ें भी नॉर्मल हैं। स्तनों को छूने में आप दर्द और महसूस कर सकती हैं। वज़न ज़्यादा बढ़ने के कारण आपको सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है। इस दौरान शरीर में ढेरों बदलाव होने के कारण आपको गर्मी महसूस होती है, आपके स्तनों का साइज़ बड़ा हो जाता है, रंग चेंज हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें नॉर्मल हैं। और बोलते हैं कि इस दौरान आप घर में पल रहे शिशु के साथ एक गहरा भावनात्मक संबंध महसूस कर सकती हैं। शरीर में खून की मात्रा जो होती है वो अधिक होती है, नसों पर प्रेशर पड़ता है जिसके कारण वे फूल जाती है। इस दौरान बेबी बम का आकार बढ़ सक जाता है जिसके कारण आपको झुकने में परेशानी होती है। शिशु और गर्भ का आकार बढ़ने के कारण यूरिनरी ब्लैडर पर दबाव पड़ता है जिसके कारण आपको बार-बार टॉयलेट भी जाना पड़ सकता है। अचानक मूड चेंज होना, आपको तुरंत खुश होना, दुखी होना, ये सारी चीज़ें भी नॉर्मल हैं, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। ज़्यादा मात्रा में खून का निर्माण होता है इस टाइम, जिसके कारण आपके शरीर में सूजन की समस्या भी हो जाती है। अब बात करेंगे कि इसमें शिशु का विकास क्या-क्या होता है। शिशु के पेट में कभी-कभी लात मार सकता है, अंगड़ाई और जम्हाई लेता है। शिशु के पलकें और भी बंद जाती हैं। शिशु अपनी आंखें खोल और बंद करना शुरू कर देता है। आवाज़ के बाहर तो बाहर की आवाज़ सुनकर वो रिस्पॉन्स भी देता है। इस समय शिशु का लगभग सेवेंटी परसेंट विकास हो चुका होता है, बारह से पंद्रह इंच का भी हो जाता है। शिशु का वजन आठ सौ से एक हज़ार ग्राम तक का हो जाता है, ज़्यादा भी हो सकता है। शिशु ध्वनि, संगीत या गंध के प्रति ज़्यादा संवेदनशील भी हो जाते हैं, वो समझने लगते हैं। सातवां महीना बहुत ही खास होता है। इस समय आपके शिशु का सबसे अधिक और तेज़ी से विकास होने लगता है, इसलिए आपको हर चीज़ को लेकर काफ़ी सावधान रहना चाहिए। किसी भी तरह की कोई भी परेशानी होने के कारण आप डॉक्टर से ज़रूर बताइए, कोई भी अपनी मतलब मत चलाइए। प्लीज़ अगर वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहे, कुछ भी आपको आ, पूछना है तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, और अगर हेल्पफुल है तो शेयर कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। सामान अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। डॉक्टर के सुझावों के आधार पर ही कोई निर्णय लेना चाहिए। मैं फिर बोल रही हूँ, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम लग रही है, कुछ भी चेंजेस अजीब लग रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से शेयर करिए, जिससे वो आपको एक अच्छी गाइड कर सके और आप अच्छी हेल्दी Pregnancy यानी कि डिलीवरी अपने बेबी की करें और हेल्दी रहें, बेबी भी हेल्दी रहे। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो नॉर्मल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सारी चीज़ें नॉर्मल में भी आती हैं। अगर इनसे हट के आपको कुछ भी लग रहा है या कुछ भी प्रॉब्लम लग रही है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर बताएं, अपने घर पे बताएं, तो कुछ ना कुछ आपको हेल्प मिलेगी। अगर कुछ प्रॉब्लम होने वाली है तो उससे पहले ही आप ठीक हो जाएंगे, मतलब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें नॉर्मल है, ये सारी चीज़ें चेंजेस होते हैं। वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। Bye bye.